हेलो फ्रेंड्स, देखिए अभी आपके सामने 67 bpsc की ओरिजिनल पेपर रखी हुई है और इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं यदि ये पेपर कैंसिल नहीं हुई होती तो आप किस रेंज में कट ऑफ के होते। हर कोटा में अलग-अलग मैं बता रहा हूँ, हर कैटेगरी में अलग-अलग, ताकि आपका सिलेक्शन मेंस एग्जामिनेशन के लिए हुआ होता। अब चूंकि यह पेपर कैंसिल हो गई है तो अब आप प्रिपेयर हो रहे हैं फिर से री एग्जामिनेशन के लिए। तो री एग्जामिनेशन में इस कट ऑफ को आप ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी बनाएंगे और उसी के आधार पर तैयारी करेंगे, इसलिए भी ये कट ऑफ बहुत महत्वपूर्ण होगा आपके लिए। नंबर एक। नंबर दो कि bpsc के इस क्वेश्चन का कट ऑफ उन लोगों के कमेंट के आधार पर हम निर्धारित नहीं कर रहे हैं जो bpsc के रेस में ही नहीं है, क्योंकि बहुत लोगों को हो सकता है मेरी ये बात बुरा लगे कि हम क्या बोल गए, लेकिन ये हकीकत है, क्योंकि तैयारी जो कर रहे हैं उनका कमेंट किसी भी चैनल पर उतना नहीं आया है, उसको देख करके ये अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता है, इसीलिए मैं बहुत बातचीत इस विषय पर नहीं करने वाला हूँ। नंबर दो। नंबर तीन, bpsc का जो ये हिस्ट्री का क्वेश्चन इस बार सेट किया गया है, हो सकता है कि कमेटी के जो मेंबर रहे हों, bpsc के द्वारा जो कमेटी बनाई जाती है क्वेश्चन सेट करने के लिए, वो थोड़े लो लेवल के उन लोगों ने सेलेक्ट कर लिया हो। ऐसा होता है, इस बात का प्रमाण मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा भी कि कैसे bpsc ने एक बार ये गलती किया हुआ है कि इनके जो सेटर थे वो गेस्टेड रैंक के क्वेश्चन सेट करने वाले नहीं थे, बहुत लो लेवल के सेटर थे, और कैसे जो है गलती bpsc की तरफ से हुई थी उस बार। वो चीज़ मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो में केवल हम लोग कट ऑफ पर बातचीत करेंगे, बहुत लंबा वीडियो नहीं बनाना चाहते हैं हम। तो देखिए अभी कट ऑफ क्या हो सकता है 67 bpsc का यदि ये पेपर कैंसिल नहीं हुआ होता तो। हम जनरल के लिए 98 मार्क्स रखे हैं, इससे अधिक मार्क्स, ये मैं जेन्युइन कट ऑफ बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है होने को तो bpsc का जो 3-4 वर्षों का हम देख रहे हैं ट्रेंड अब, उससे तो bpsc का 108 कट ऑफ 66 में गया था और 67 में 138 कट ऑफ, 148 कट ऑफ भी bpsc दे सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि अगर सीट ही बेच लिया जाए तो उसके आधार पर कट ऑफ निर्धारित नहीं किया जा सकता है, वो मेरे से, से भी नहीं होगा और किसी से भी नहीं होगा। लेकिन एक जेन्युइन कट ऑफ जो पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, जो पढ़कर मार्क्स ला सकते हैं, उनके आधार पर हम इसको, इस कट ऑफ को सेट कर रहे हैं, ठीक है। सेट देखिए जनरल का 98 और जनरल यदि फीमेल हैं आप तो आपको 92 मार्क्स यदि आ रहा था तो आप प्रीलिम्स में इस जेन्युइन कट ऑफ के हिसाब से मैं बता रहा हूं आप सेलेक्ट होती। बीसी कैटेगरीज में देखिए यदि बॉयज़ में आपका 96 मार्क्स आ रहा था और गर्ल्स में नाइन, 89 मार्क्स अगर आप ला रही थी तो आपका सिलेक्शन मेंस के लिए हो जाता। ईडब्ल्यूएस में 95 मार्क्स यदि बॉयज़ कैटेगरी में मेल में है आप तो, और यदि फीमेल हैं आप तो 87 मार्क्स में आपका मेंस के लिए आप क्वालिफाई करती। ये जो 87 मार्क्स है, छप्पन से उनसठवीं में बॉयज़ के लिए ये कट ऑफ गया था, मेल के लिए कट ऑफ था ये bpsc का। देखिए 5 से 6 साल में कट ऑफ छियासठ में 108 चला गया bpsc का। क्यों चला गया, कोर्ट में विचाराधीन है, आप सभी समझ रहे हैं, मुझे बहुत बोलने की इस बात पर आवश्यकता नहीं है। मैं जेन्युइन कट ऑफ बार बार बोल रहा हूँ कि जेन्युइन बता रहा हूँ, जो कट ऑफ इस सिक्सटी सेवेंथ के लिए जो है मेंस के लिए आप क्वालिफाई करते लाकर। एससी कोटा में जो है यदि आपका मार्क्स 88 मेल में और फीमेल में यदि आप 77 ला रही हैं तो आप मेंस के लिए क्वालिफाई कर रही हैं। एसटी कोटा से अगर कोई स्टूडेंट हैं तो उनको 90 मार्क्स जो है लाना होगा, तभी आप मेंस के लिए क्वालिफाई करते हैं इस पेपर में। यदि आप ईबीसी कोटा से हैं तो 94 और यदि फीमेल कैंडिडेट हैं ईबीसी की, एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस की, तो आपको 85 मार्क्स जो है लाना पड़ेगा। यदि आप ला रही थी तो आप मेंस के लिए सेलेक्ट होती। बीसीएल कोटा में यदि आपका मार्क्स 88 ठीक है, तो आप मेंस के लिए क्वालिफाई करते हैं, ठीक है। और आगे भी देखिए, यदि grand child of ex freedom fighters के आप हैं तो आपको मार्क्स जो है 90 अगर है तो आप मेंस के लिए सेलेक्ट होते हैं। अब डिसेबल्ड के लिए BPSC ने थोड़ा अलग अलग क्राइटेरिया रखा है, तो मैं उसका बता देता हूँ। जो विजुअली जिनको प्रॉब्लम है उनका कट ऑफ जो है मैं मैंने रखा है 82, जो डीडी कैंडिडेट हैं उनका कट ऑफ मैंने रखा है 74, और जो ओएच कोटा से हैं उनका हमने रखा है 87, और जो एमडी कोटा से हैं उनका हमने रखा है 54। यही BPSC का प्रिलिमिनरी जो सिक्सटी सेवेंथ का इस बार का पेपर है, इसके आधार पर यही कट ऑफ इस बार दिया जा सकता है। इससे अधिक जो है BPSC का कट ऑफ नहीं जा सकता था। यदि जेन्युइन पेपर हुआ होता, पेपर में धांधली नहीं होगी, नहीं हुई होती, तो यही कट ऑफ होता और आप इसके आधार पर जो है मेंस के लिए क्वालिफाई करते। अब जो नेक्स्ट स्ट्रेटजी आपकी होगी वो यही होगी कि अब री एग्जामिनेशन में जो है आप इसी के आधार पर अपना एक रणनीति तैयार कीजिए और प्रिपेयर प्रिपरेशन कीजिए। Thank you.